हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपनी फैमिलीज का सभी का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने प्यारे चैनल carewell pharma में। चलिए तो हम आज pharmacology को आगे बढ़ाएंगे और अपना जो है यूनिट फर्स्ट का बी सेक्शन स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम है फार्माकोकाइनेटिक। तो देखा जाए तो ये कायदे में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो है ही बहुत ज़्यादा, बाकी भी रियल लाइफ में और नॉलेजफुल, यानी कि हमको pharmacology जो आगे भी पढ़नी है फिफ्थ सेमेस्टर में, सिक्स में, सेवन्थ में, तो उन सब वे से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए जानते हैं ऐसा इसमें क्या है और क्या है। सबसे पहले अगर हम इसका इंट्रो जानें तो वैसे हम जो है इंट्रोडक्शन में दोनों चीज़ों को हमने देखा था, pharmacokinetics को और फार्माकोडायनेमिक को। तो काइनेटिक की बात की जाए तो अगर हम इस वर्ड से देखें दोनों का, तो यहाँ पे मतलब निकल के आता है फार्माको मतलब होता है ड्रग और काइनेटिक्स का मतलब होता है हमारा मूवमेंट। यानी कि अगर हम सिंपल टर्म में बोलें तो ड्रग का मूवमेंट हमारी बॉडी में कैसा हो रहा है, इसी चीज़ को हम जो फार्माकोकाइनेटिक में स्टडी करते हैं। जैसे लेट करो यहाँ पे मिस्टर प्रदीप ने यहाँ पे टैबलेट खाई, कोई ड्रग खाया और वो हमारी बॉडी में पहुंच गई, यहाँ पे पहुंच गई। अब यहाँ के बाद वो कैसे मूव करेगी, तो इसको तो हम वैसे रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत अच्छे से डिस्कस कर ही चुके हैं, लेकिन आज यहाँ पे हम ये भी जानेंगे कि ये मतलब मूवमेंट तो कर रही है ये, लेकिन इसके साथ साथ हमारी बॉडी का इसके लिए क्या रिस्पॉन्स है। तो ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट टर्म आता है pharmacokinetics में। इसलिए यहाँ पे हम इसका जो मेन डेफिनेशन बनाते हैं वो ऐसे बनती है कि what does body do to the drug, यानी कि कोई भी हमारा ड्रग है उसके साथ हमारी बॉडी का क्या रिस्पॉन्स होगा और वो क्या करेगी उस ड्रग के साथ, इसी को जो हम फार्माकोकाइनेटिक में स्टडी करते हैं। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे ये है कि इन्होंने मतलब ये हमारी बॉडी है और ये हमारा कोई ड्रग है, तो इसने मतलब इसमें जब स्वेल हो गया है, अंदर पहुंच गया है, तो अब ये इसका क्या रिस्पॉन्स करेगा। अब हम बात करते हैं कि आखिर ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक क्यों है, क्योंकि हम कर रहे हैं फार्मेसी और फार्मेसी हमारी रिलेटेड होती है ड्रग से और मेडिसिन से। तो कोई भी ड्रग या दवा होगी जब तक हम बॉडी में खाएंगे नहीं तब तक वो हमें असर नहीं देगी। तो जब हम कोई भी ड्रग दवा को बॉडी में खाते हैं तो उसका आखिर क्या रिस्पॉन्स होगा, कैसे वो बॉडी में मूवमेंट करेगी, क्या क्या उसके साथ होगा, कहाँ पे उसके साथ क्या घटना होने वाली है, तो इन सबको हम जो है काइनेटिक्स के अंदर डिस्कस करते हैं और बाकी को डायनेमिक में जानेंगे। तो को डायनेमिक हमारे यूनिट सेकंड का वेरी फर्स्ट चैप्टर है, तो उसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो इसलिए ये हमारी इंपॉर्टेंट है पूरी की पूरी pharmacology में आखिर और पूरी की पूरी फार्मेसी में। चलिए तो अब हम समझते हैं अपनी pharmacokinetics में बहुत ही अच्छे से आगे। तो pharmacokinetics को अगर हम डिफाइन करें तो एक तो ये हमारी बनती है कि what does body do to the drug, और एक हमारा टर्म बनता है कि pharmacokinetic is the quantitative study of a drug, यानी कि ड्रग की एक क्वांटिटेटिव स्टडी है, यानी कि क्वांटिटी वाली स्टडी है, कितना ड्रग हमारा मूवमेंट कर रहा है, कितना नहीं कर रहा है, inside the body, throughout the body and the out of the body, यानी कि बॉडी के अंदर आ रहा है उस टाइम पे, फिर बॉडी में है प्रेजेंट उस टाइम पे क्या मूवमेंट हो रही है, देन बॉडी से वो बाहर निकल रहा है ड्रग, तब वो कितनी स्टडी हो रही है। यानी कि यहाँ पे हम एक टर्म तो जान गए होंगे कि बॉडी जो ड्रग है उसका मतलब आना अंदर, उसके अंदर मूव, उसका बाहर निकलना भी बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि लेट करो कोई भी हमारी चीज़ है, हीलिंग है, जैसे मान लो यहाँ कहीं पे हमारी हमने किसी की कोई ड्रग खाया, दवा खाया, अब हमारी बॉडी में जाके उसने मतलब जितना चाहिए उतना उसने रिस्पॉन्स दे दिया, उसके बाद अगर वो बॉडी से बाहर नहीं निकल रही है तो वो और ज़्यादा रिस्पॉन्स देगी और ज़्यादा ज़्यादा कंसंट्रेशन की वजह से उसका हमारी बॉडी पे साइड इफेक्ट भी होने लगता है। इसलिए किसी ड्रग का मतलब एक्सक्रीट आउट होना भी बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है फ्रेंड, तो इन चार इन चीज़ों को हम यहाँ काइनेटिक्स के अंदर देखते हैं। तो अब बात करें इसके, तो इसमें हमारी जो है टोटल चार प्रोसेस आती हैं। पहली हमारी होगी Absorption, देन होगी डिस्ट्रीब्यूशन, देन होगी मेटाबॉलिज्म, देन होगी एक्सक्रीशन। और इसको जो हम एड में यानी कि एडीएमई वर्ड से डिनोट करते हैं। तो हम जो है एक एक टॉपिक को बहुत अच्छे से और सेपरेट वीडियो में समझेंगे, जिससे आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो और डाउट ना हो, क्योंकि इसका अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें तो एक एक टॉपिक को ही सेपरेटली दस दस मार्क्स में पूछा जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड, बाकी चलिए थोड़ा सा मतलब ब्रीफ इंट्रो लेते हैं हम pharmacokinetics का क्या होता है। तो लेट करो कोई भी हमारा ड्रग है, पूरे के पूरे सभी टॉपिकों को समझेंगे। तो कोई भी हमारा ड्रग है, उस ड्रग की हमारे सेल के मतलब जो हमारा ब्लड होता है, ब्लड को हम बोलते हैं सिस्टमेटिक सर्कुलेशन, क्योंकि ब्लड हमारा पूरी बॉडी में सर्कुलेट होता है थ्रू आउट द बॉडी, तो ब्लड को हम सिस्टमेटिक सर्कुलेशन बोलते हैं। तो हमारे ड्रग का इस सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में एंटर करना ही हमारा Absorption कहलाता है। ठीक है, उसके बाद वो सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में पहुंच के हमारे प्लाज्मा प्रोटीन के साथ बाइंड हो जाता है। देन प्लाज्मा प्रोटीन में बाइंड होकर वो डिस्ट्रीब्यूट होगा और फ्री, उसके बाद वो अगेन हमारा ड्रग फ्री होता है और तब जाके वो रिसेप्टर से अटैच होकर अपना क्या देता है, रिस्पॉन्स देता है। तो जो ये मतलब डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, इसको मतलब पूरे सेल्स के पास पहुंच रहा है, साइट ऑफ एक्शन पे पहुंच रहा है, इस टर्म को हम जो है डिस्ट्रीब्यूशन में जानते हैं। अब बात करें मेटाबॉलिज्म क्या है, तो ड्रग हमारा जब मूव कर रहा है उसके दौरान वो कई हमारा लीवर में पहुंच जाता है। एक तो डायरेक्टली हमारा, हमने जैसे यहाँ पे स्टडी किया था इस वाले के अकॉर्डिंग कि हमारा ड्रग जो होता है फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म करता है, उस टाइम पे वो क्या होता है पोर्टल वेन के द्वारा डायरेक्ट हमारा लीवर में पहुंच जाता है और लीवर में पहुंचने की वजह से वो क्या करता है वहां पे मेटाबॉलाइज हो जाता है। अब बाकी और भी कोई भी ड्रग हो, फ्री ड्रग हमारा जाके लीवर में पहुंचता है, वहां पे क्या होती है उसकी मेटाबॉलिज्म। अब मेटाबॉलिज्म के अंडर क्या होते हैं कि जो भी हमारा ड्रग होगा उसकी केमिकल रिएक्शन होगी और साथ के साथ उसका क्या होगा फिर ब्रेकडाउन होगा, और ब्रेकडाउन होकर उसके प्रोटीन, एक्चुअल एक्सपीरियंस मतलब जितने भी एपीआई वगैरह ये सारी चीज़ें हमारी क्या हो जाती हैं ब्रेकडाउन हो जाती हैं। तो ये हमारी कहलाती है मेटाबॉलिज्म। देन उसके बाद हमारी जो मेटाबॉलिज्म हो जाती है, देन हमारी डिस्ट्रीब्यूशन होती है और उसके बाद फाइनली हमारा जो ड्रग होगा वो हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट होता था, यानी कि बाहर निकल जाता है। तो ये टर्म बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि बॉडी से बाहर निकलना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अब बाहर कैसे निकलता है, कुछ ड्रग तो हमारा सैलाइवा यानी कि जो हम जब मुंह वगैरह में खाते हैं जब उसके द्वारा सैलाइवा में मिल जाता है, तो सैलाइवा के थ्रू वो हमारा इधर फाइनली हमारा ब्लड में पहुंच गया और वहां से वो हमारा यूरिन किडनी के सहारे बाहर निकल जाता है। कुछ हमारा किडनी के सहारे यानी कि यूरिन से बाहर निकलेगा, कुछ बाइल एसिड में मिल जाता है तो इसमें बाहर निकलता है, कुछ फीसेस के सहारे बाहर निकलता है, कुछ स्वेट यानी कि हमारा पसीना वगैरह होता है उसके साथ बाहर निकल जाता है। तो एक और बात बता दूं फ्रेंड्स कि ये वीडियोस हमारी थोड़ी थोड़ी लेंदी होंगी क्योंकि इंपॉर्टेंट है और मैं आपको इन्हें बहुत ज़्यादा आराम से समझाऊंगा जिससे आप बोर भी ना हो और आपको सारा कुछ समझ आया। तो ये हमारा एक जनरल इंट्रो था कि कैसे हमारे सारी चीज़ें मिक्स होकर काम करती हैं। अब हम जो है एक एक करके इन सभी चीज़ों को जानेंगे और साथ के साथ हमारा एक टर्म आपने सुना होगा Membrane transport. तो ये क्या होती है कि जब कोई भी ड्रग हमारा ब्लड में एंटर कर रहा है तो वो मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा, यानी कि कोई भी ब्लड कैपिलरी कुछ भी है तो एक मेम्ब्रेन के सहारे वो बनी हुई है, तो मेम्ब्रेन से जो क्रॉस हो रही है उसी चीज़ को हम यहाँ बोलते हैं Membrane transport. तो ये भी हम इसको भी हम डिस्कस करेंगे अच्छे से।
तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पे Absorption क्या होता है। तो Absorption अगर हम सिंपली टर्म में हम देख चुके हैं क्या होता है कि movement of drug particle into the systematic circulation. तो ये हमारी सिंपल क्या थी, Absorption था कि सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में हमारा जो है ड्रग पहुंच रहा है। उसके बाद बात करें तो ये हमारा फार्माकोकाइनेटिक का पहला और सबसे इंपॉर्टेंट मतलब वो होता है, स्टेप होता है। अब इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि सिंपल सी बात है कि अगर आप पहला टर्म ही नहीं करोगे तो आप आगे तो पहुंचोगे ही नहीं। तो यहाँ पे जैसे हमने यहाँ देखा कि अगर हमारा ड्रग इस ब्लड के अंदर पहुंचेगा ही नहीं, सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में ही नहीं आएगा, तो आगे के जो भी इसके स्टेप होंगे वो तो होंगे ही नहीं, ना फिर उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ना मेटाबॉलिज्म होगा, ना ही उसका एक्सक्रीशन होगा। तो हमारा पहला स्टेप बहुत ज़्यादा हमेशा से इंपॉर्टेंट होता है, हर चीज़ में ही इंपॉर्टेंट होता है। जैसे रियल लाइफ में देखें तो हम लोग जो है डायरेक्टली ग्रेजुएशन में तो आ नहीं गए बी फार्मेसी में, पहले हमने टेंथ किया, ट्वेल्थ किया, तब हम यहाँ पर आए हैं और तभी हमको ये चीज़ जो है अच्छे से समझ आती है। तो इसलिए ये हमारा पहला स्टेप है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब हम जनरली सिंपल समझते हैं कि लेट करो कोई भी हमारा ड्रग है, ड्रग को हमने यहाँ से खाया और ड्रग हमारा कहाँ आ गया, ओरल रूट से अगर हम खा रहे हैं, पेरेंटल से अगर खाते हैं तो वो डायरेक्टली हमारा ब्लड में एब्जॉर्ब होता है और उसको इन टॉप मतलब इस वाली प्रक्रिया की जरूरत नहीं होती है प्रोसेस की, डायरेक्टली हमारा ब्लड में होता है। इसी वजह से उसका जो Absorption होता है वो सबसे ज़्यादा हाई होता है, बायो एबिलिटी सबसे ज़्यादा हाई होती है। तो यहाँ पे हम इसको जब खाते हैं तो हमारा सबसे पहले वो कहाँ जाता है, हमारा स्टमक में। अब स्टमक में जाएगा तो स्टमक में हमारा क्या होता है, एच सी एल प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से स्टमक में हमारी जो प्रोसेस होती है वो हमारी होती है डिसइंटीग्रेशन। अब डिसइंटीग्रेशन अगर वर्ड से समझे तो यहाँ पे होता है ब्रेकडाउन, यानी कि कोई भी हमारा ड्रग है तो वो हमारा पूरा का पूरा किसी टैबलेट फॉर्म में होगा या किसी भी फॉर्म में होता है, उसका होगा ब्रेकडाउन, यानी कि उस पर हमारा एसिड क्या करेगा, अटैक करेगा, सारी चीज़ें। उसके बाद वो क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन होकर उसका जो पार्टिकल साइज है वो मतलब छोटे छोटे हो जाएंगे। Then यहाँ पे हमारी एक और प्रोसेस होती है जिसे हम बोलते हैं डिसोल्यूशन। अब डिसोल्यूशन क्या है, तो हमको पता है कि यहाँ पे हमारी बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, कुछ खाना भी शायद हमारा प्रेजेंट होगा, बाकी एसिड होता है, बाकी और भी चीज़, तो इन सब के साथ हमारा क्या होगा, ये जो ड्रग होगा वो हमारा अच्छे से इनके साथ क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। और then ये हमारा डिसॉल्व होने के बाद क्या होगा, यहाँ से ड्यूडेनम के सारे हमारे यहाँ नीचे आ जाता है। तो इस कंडीशन में हमने एक टर्म जाना था कि जो भी हमारा ये पूरा का पूरा मिक्सर बनता है इसको हम क्या बोलते हैं, काइम बोलते हैं। तो काइम के सारे हमारा जो है नीचे यहाँ पे आ जाता है और हमारा पेट जो है खाली हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद हमारा ड्रग जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है। अब हम जानते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन जो होती है ये हमारा ब्लड सबसे ज़्यादा जो है यहीं से मतलब हमारे ब्लड में चीज़ें पहुंचती हैं। तो जो हमारा Absorption एक्चुअल प्रोसेस है वो हमारी किसके सहारे होगी, स्मॉल इंटेस्टाइन के सहारे, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन के सहारे जो भी हमारा ड्रग होगा वो हमारे कहाँ पहुंच जाएगा, ब्लड कैपिलरी में पहुंच जाएगा। बाकी बहुत सारा ड्रग होता है वो हमारा क्या होता है, स्टमक में भी मतलब म्यूकोसा मेम्ब्रेन होती है, पूरी की पूरी जीआईटी ट्रैक्ट में म्यूकोसा मेम्ब्रेन होती है, तो उसके सहारे भी हमारा जो ड्रग है वो हमारा ब्लड में एब्जॉर्ब होता रहता है और वो यहाँ से भी पहुंचता जाएगा। तो यहाँ से भी हमारा ड्रग एब्जॉर्ब होता है स्टमक से भी, और हमारा मोस्टली स्मॉल इंटेस्टाइन से जो है ड्रग हमारा यहाँ पे एब्जॉर्ब होता है। साथ के साथ कुछ हमारी होते हैं पोर्टल वेन, यानी कि उस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन से डायरेक्टली हमारा ब्लड कहाँ पहुंच जाता है, लीवर में पहुंच जाता है। और इस कंडीशन में हमारा क्या होगा कि लीवर हमारा क्या करेगा, उसको मेटाबॉलाइज कर देगा, और ये हमारी टर्म कहलाती है फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म, और इसको जो हम आगे बहुत ही ज़्यादा अच्छे से समझने वाले हैं। तो यहाँ पे आप सिंपल टर्म समझ गए होंगे कि क्या है हमारा यहाँ पे एक्चुअल में Absorption, कि कोई भी हम ड्रग खा रहे हैं वो हमारा स्टमक में आ रहा है, और स्टमक पेट में आने के बाद उसका डिसइंटीग्रेशन हो रहा है, टूटना हो रहा है, फिर डिसोल्यूशन हो रहा है, मिक्स होना हो रहा है पेट के सभी पार्टिकल के साथ, देन वो हमारा यहाँ मूवमेंट करके और इसमें आ जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। फिर जो हमारा कुछ पार्ट तो यहीं से हमारा एब्जॉर्ब होकर आ जाता है ब्लड में, बाकी बहुत सारा पार्ट हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होकर हमारा ब्लड में आता है। और इसी को यानी कि जो हमारा पार्ट ड्रग का है वो किसी भी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से हमारे ड्रग यानी कि ब्लड में पहुंच रहा है, इसी को हम यहाँ पे बोलते हैं Absorption. यानी कि अगर हम इसकी डेफिनेशन भी देखें तो it is the defined as the movement of drug molecules from its site of administration to the systematic circulation. यानी कि साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जिससे भी वो हमारा एडमिट किया गया उससे हमारा ब्लड में सर्कुलेट होना ही हमारा कहलाता है Absorption. ठीक है, तो ये आपने यहाँ पे मैंने वही सब लिख रखा है, एक एग्जांपल की ड्रग हमारा क्या हो रहा है, मूवमेंट आ रहा है इसके सारे। अब अगर हम यहाँ पे एक चीज़ देखें तो वो एक मेम्ब्रेन को क्रॉस करता हुआ आ रहा है, तो आखिर ये मेम्ब्रेन क्या है और कैसे इस चीज़ को अगर हम जानें तो ये हमारी मेम्ब्रेन एक बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन होती है। बायोलॉजिकल क्यों है, क्योंकि यहाँ बायोलॉजी वाला वही अपनी बॉडी के अंदर की इसलिए, और ये हमारी इसको जो है बाईलेयर भी बोलते हैं क्योंकि ये हमारी फॉस्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल और बाकी और भी बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, तो ये हमारे दो मेन होते हैं, इससे हमारी मिलके ये हमारी बनी होती है। तो आपने सुना होगा ना ये लाइपोफिलिक नेचर की होती है, यानी कि लिपिड से बनी होती है, मोस्टली लिपिड इसमें फॉर्म होते हैं। तो वही यहाँ पे टर्म हमारा आता है फॉस्फोलिपिड। तो ये हमारी बाईलेयर की होती है और इसको अगर हम बोल सकते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह भी ये काम करती है, यानी कि ये किसी की ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रही है। वही मैंने आपको वहाँ बताया कि यहाँ से ये हमारी क्या हो रही है, मूवमेंट हो रही है। ठीक है, अब यहाँ पे बात करें तो ये हमारे एक्चुअल में जो हमारा मूवमेंट हो रहा है वो हमारा Membrane transport के थ्रू हो रहा है, यानी कि कोई भी हमारा जो ड्रग है, ये ड्रग हमारा ब्लड स्ट्रीम में पहुंच रहा है तो ये किसके सहारे पहुंच रहा है, Membrane transport के सहारे बोल रहा है। तो इसी को यहाँ पे हम बोलते हैं Membrane transport. अब ये हमारी Membrane transport, इसके ऊपर कई बार अलग से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये हमारी बेसिकली चार तरह से यहाँ होती है, मतलब इसके जो मेन है वो हमारे तीन है, passive transport, active transport, then हम समझते हैं फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट। बाकी एक हमारा एंडोसाइटोसिस आता है, पिनोसाइटोसिस आता है, एक्सोसाइटोसिस आता है। तो ये सारी चीज़ें अगर इन्हीं के अंदर आ जाती है तो हमारे लिए जो मेन तीन टर्म है वो हमारे हैं पैसिव, एक्टिव एंड फैसिलिटेटेड। ठीक है फ्रेंड, तो सब इन चारों से पहले हम समझते हैं अपना कंसंट्रेशन ग्रेडियंट क्या होता है। ये वर्ड अगर आप समझ जाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब सिंपल इतना है, इसको हम पहले भी देख चुके हैं कि कोई भी हमारा ड्रग है या कोई भी सबस्टांस है या किसी का भी जो मूवमेंट हो रहा है वो हमारा क्या हो रहा है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ होता है।
यानी कि ये समझिए कि जैसे मान लो ये हमारी कोई दो चीज़ है, कंसंट्रेशन का मतलब सिर्फ अमाउंट होता है, डायरेक्टली अमाउंट। तो मान लो यहाँ पे कोई चीज़ है हमारी वो ज़्यादा अमाउंट में है और यहाँ पे कम है, तो जो हमारा मूवमेंट होगा वो हमारा कहाँ होगा, यहाँ से यहाँ की तरफ होगा। और ये जो मूवमेंट होता है इसी को हम बोलते हैं कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। अब जैसे लेट करो कि एक हमारा ये स्लाइडिंग रॉक है, कुछ भी है, तो इस पर हम ऊपर अगर यहाँ पे कुछ रख देंगे तो यहाँ क्या है, हमारी हाइट ज़्यादा है और यहाँ क्या है, हमारी हाइट कम है। तो इस वजह से क्या होगा कि ये चीज़ हमारी क्या होगी, यहाँ से ऑटोमेटिक नीचे जाएंगी और हमको यहाँ कोई भी मेहनत लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, बस हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो वो अपने आप हमारी क्या जाती है, नीचे मूवमेंट करती है। यानी कि सिंपल देखो कि सीढ़ियाँ जब चढ़ते हैं तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और सीढ़ियाँ उतरते हैं तो हमको कम प्रॉब्लम होती है। कुछ भी हो, जीना सीढ़ा कुछ बोलते हैं, तो यहाँ पे वही है कि ज़्यादा कंसंट्रेशन से कम की तरफ आ रहा है तो इसको हम बोलते हैं यहाँ पे कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, ठीक है। अब ये वर्ड जब भी यूज़ किया जाएगा कंसंट्रेशन ग्रेडियंट तो उसके साथ हमारा लगेगा अक्रॉस, और अगर अक्रॉस द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इसका मतलब क्या है, जो पार्टिकल है वो हमारा हाई से लो की तरफ जा रहा है। लेकिन कहीं कहीं हमारा वर्ड आता है अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, तो जब भी ये वर्ड आए इसका मतलब आप समझ जाना कम से ज़्यादा की तरफ। तो उस टाइम पे क्या हो रहा है कि हमारे पार्टिकल जो है यहाँ से मूव कर रहे हैं यहाँ पे, या आप समझो कि हमारे यहाँ पे चढ़ाई जो हो रही है वो हमारी कहाँ हो रही है, नीचे, सॉरी यहाँ पे तो हमारी चढ़ाई कहाँ हो रही है, नीचे से ऊपर की तरफ हो रही है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं concentrate against the concentration gradient, यानी कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के विरुद्ध काम हो रहा है, अपोज में काम हो रहा है। और अगर आप ऐसा करते हो, लेट करो अब जब नीचे से ऊपर चढ़ते हो तो आपको जो है ज़्यादा मेहनत लगानी पड़ती है, जब आप सीढ़ियाँ चढ़ते हो थक भी जाते हैं और मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो ये सेम होगा कि जब हम यहाँ से यहाँ करेंगे तो अगर हमारा मूवमेंट यहाँ से यहाँ होगा तो हमें किसी एनर्जी की यानी कि कोई ताकत की ज़रूरत होती है, तो इसी को बोलते हैं हम यहाँ पे अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। अब हम इसी कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के सहारे समझेंगे अपने ये बाकी के चार term, passive transport, active transport, facilitated transport and endocytosis. तो बेसिकली हमारे यहाँ पे तीन होते हैं और यही हमारे तरीके होते हैं जो हमारे ड्रग को ब्लड के अंदर पहुंचा रहे हैं, यानी कि Absorption में भी हमारे यही तीन मैकेनिज्म काम आते हैं। चलिए एक एक करके समझते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट को। तो हम जो है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को अच्छे से समझ चुके हैं। तो यहाँ पे जो हमारी पैसिव ट्रांसपोर्ट होती है ये हमारी मतलब एक नॉर्मल कंडीशन है। यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा ड्रग जो है हाई कंसंट्रेशन से लो की तरफ मूवमेंट कर रहा है। यानी कि यहाँ पे जैसे हम कोई भी ड्रग जब ले रहे हैं, अपनी बॉडी में ले रहे हैं, तो हमारे जो बाहर कंडीशन है वहाँ पे हमारा ब्लड ज़्यादा है और हमारे ब्लड में क्या है, कम है। तो इस टाइम पे क्या होगा, हमारा जो ड्रग होगा ईजी तरीके से हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब होने लगेगा, बहुत ही ज़्यादा ईजी तरीके से। तो इसी को हम बोलते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट। अब यहाँ पे हमारे जो ड्रग हो गए वो हमारे बेसिकली दो तरह के होते हैं, एक हमारे होंगे लिपिड सॉल्यूबल और एक हमारे होते हैं वाटर सॉल्यूबल। तो जो हमारे लिपिड सॉल्यूबल होते हैं वो तो हमारी जनरल जो हमारी मतलब लेयर होगी वहां से क्रॉस कर जाते हैं, लेकिन जो हमारे वाटर सॉल्यूबल होते हैं वो स्पेशल टाइप के कुछ पोर होते हैं, यानी कि होल होते हैं वहां से, या फिर हम इसको चैनल भी बोल सकते हैं कई बार। तो इस तरफ से हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं वो यहाँ पे मूव करेंगे ब्लड के अंदर, यानी कि ये नॉर्मली हमारे यहाँ से मूव नहीं करेंगे मेम्ब्रेन से, वो कुछ होल से या पोर से हमारे मूवमेंट करते हैं। तो इस तरह की जो हमारी होती है यहाँ पे इसको हम फिल्ट्रेशन भी बोलते हैं और साथ में हम एक्वस डिफ्यूजन भी बोल सकते हैं। तो ये हमारी दो तरह की यहाँ पे फॉलो करती है। बाकी और अगर हम इसके अंदर टर्म देखें पैसिव ट्रांसपोर्ट में, तो ये हमारा एक तो सबसे ज़्यादा मतलब जो मोस्टली ड्रग होता है वो हमारा इसी के सहारे जो हमारे ब्लड में पहुंचता है। बाकी बात करें तो डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस, इसमें दो चीज़ें और आती हैं।
ऑस्मोसिस मतलब क्या होता है कि हमारा through the semi permeable membrane, यानी कि कोई भी हमारा जो मूवमेंट हो रहा है वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू होता है। बाकी डिफ्यूजन में क्या है, इसमें मतलब सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की जरूरत नहीं है, नॉर्मली हमारा ड्रग जो है वो अंदर पहुंच जाता है ब्लड के अंदर। तो यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा अच्छे से डायग्राम, ये हमारी मेम्ब्रेन है और ये हमारा जो लिपिड सॉल्यूबल ड्रग है वो हमारा ईजी तरीके से यहाँ से मूवमेंट कर रहा है। साथ के साथ जो हमारा वाटर सॉल्यूबल ड्रग है वो हमारा किसी चैनल के थ्रू या एक पोर के थ्रू हमारा यहाँ मूवमेंट कर रहा है, इसको हम फिल्ट्रेशन बोलते हैं या फिर एक्वस डिफ्यूजन। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा नॉर्मल था, यहाँ पे हमारा मूवमेंट जो है हाई से और यहाँ पे लो की तरफ हो रहा था। ठीक है, अब हम समझते हैं अपना दूसरा हमारा यहाँ पे है फैसिलिटेड ट्रांसपोर्ट। तो पैसे हमारा एक्टिव है लेकिन हम फैसिलिटेड समझेंगे, ये हमारा इसी से मिलता जुलता है। तो क्या होता है कि ये मूवमेंट जो हमारी यहाँ पे हो रही थी हाई से लो की तरफ, तो इस टाइम पे कुछ हमारे ऐसे ड्रग के पार्टिकल थे जिनका क्या था, साइज बड़ा था, और साइज बड़े होने की वजह से क्या है कि उनका जो नॉर्मल ना तो वो इसके सहारे निकल पा रहे थे ना वो यहाँ से क्रॉस कर पा रहे थे। तो इनके लिए क्या होता है, कुछ स्पेशल टाइप के हमारे कैरियर होते हैं। तो वो कैरियर क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ पे मूवमेंट करते हैं। जैसे अगर हम सिंपल समझें तो जैसे हमारा ये था स्लाइडिंग, हमने रेस देखा, तो यहाँ से नॉर्मल हमारे ये डिफ्यूज हो रहे हैं, यानी कि जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है नॉर्मल हमारे यहाँ से हो रही है तो ये हमारे मूव कर रहे हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, कुछ हमारे जैसे यहाँ पे कुछ भारी पार्टिकल्स हैं, ये हमारा साइज क्या है इनका मतलब एक अकेला है, बहुत ज़्यादा भारी है, तो भारी होने की वजह से ये यहाँ से तो स्पीड में जाएगा लेकिन वो यहाँ से नीचे गिर ही नहीं पा रहा है। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, पीछे से एक एक्सटर्नल हेल्प लगाएंगे और यहाँ पे अलग से मतलब एक मतलब लोड लगाएंगे हम पीछे से। जब इसको हम मारेंगे धक्का तो ये हमारा क्या होगा, नीचे गिरने लगेगा और फिर ये ईजी तरीके से हमारा हाई से लो की तरफ मूवमेंट कर लेगा। लेकिन इसको क्या लगा, एक मतलब हेल्प की जरूरत हुई। तो उसी तरह से हमारे यहाँ पे फैसिलिटेड वाले होते हैं, इसमें क्या करते हैं कि जो हमारा ड्रग है वो हाई से लो की तरफ ही जाएगा, हाई से लो की तरफ जाएगा लेकिन किसी कैरियर बॉडी के थ्रू। तो इसमें क्या होगा कि कोई भी ड्रग होगा हमारा इसमें आएगा अंदर, फिर ये क्या करेगा यहाँ पे इस तरह से हमारा यहाँ पे पहुंचाएगा। तो ये हमारे कुछ कैरियर बॉडीज होती हैं जो हमारी इस ड्रग को ब्लड में पहुंचाने में हेल्प करती हैं। अब एग्जाम्पल के लिए अगर हम एक आध देखें यहाँ पे, तो हमारी जैसे ये आप देखो सिंपल हमारा ड्रग है, हाई से लो की तरफ मूव कर रहा है और किसी कैरियर के सहारे। तो एक हमारा होता है कैरियर एस एल सी, जिसको हम बोलते हैं सॉल्यूट कैरियर ट्रांसपोर्टर। तो ये भी हमारा इसी चीज़ में हेल्प करता है यहाँ से यहाँ मूवमेंट करने में। तो ये हमारा सिंपल यहाँ पे हो गया है। अब हम तीसरा अपना समझते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। अब क्या होता है कि हमारा जो ड्रग इसमें होगा वो हमारा क्या करेगा, लो से हाई की तरफ जाएगा। यानी कि जैसे ऐसे समझो लेट करो कि हमारी बॉडी में पहले से कुछ चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, जैसे हम मानते हैं आयरन वगैरह हमारी बॉडी में प्रेजेंट होती है। तो अगर हम बाहर से कोई ऐसा ड्रग खा रहे हैं जिसमें आयरन की प्रेजेंस ज़्यादा है तो वो क्या हो जाएगा, हमारा यहाँ से यहाँ ईजिली मूव नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं मूव कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमारे जो ड्रग है वो हमारा कम है जो हम बाहर से ले रहे हैं, और जो हमारा ब्लड के अंदर पहले से ड्रग प्रेजेंट है, पहले से हमारा जो आयरन प्रेजेंट है वो ज़्यादा है। उस टाइम पे क्या होता है कि हमको किसी एनर्जी की जरूरत होती है इसकी मूवमेंट के लिए, और ये भी हमारा किसी कैरियर के थ्रू जाता है, तो ये भी हमारे जो कैरियर ट्रांसपोर्ट के अंदर ही आते हैं। अब क्या होगा, जैसे समझो यहाँ पे एटीपी का यूज हुआ और एटीपी से हमारी एडीपी बनी और हाइड्रोलिसिस के द्वारा हमारा जो ड्रग था इसने यहाँ पे पकड़ा और यहाँ से इसने क्या किया, उस ड्रग को यहाँ पे रिलीज कर दिया। तो इस तरह से हमारी जो मूवमेंट होती है इसको हम बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट, यानी कि यहाँ पे लो से हाई की तरफ, एक तो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन जा रहा है यानी कि वही मैंने यहाँ पे सिंपल बताया कि हमारी जो मूवमेंट है वो यहाँ से यहाँ की तरफ हो रही है और यहाँ से यहाँ की तरफ हो रही है। तो इस टाइम पे हमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और एनर्जी हम एटीपी से एडीपी कन्वर्ट कर रहे हैं और हाइड्रोलिसिस हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे एक फॉस्फेट टूट के एक फॉस्फेट यहाँ बना रहा है। तो अगर आपको एटीपी से एडीपी कैसे बनी, जनरेट कैसे हो रही है, एनर्जी कैसे यूज है, इसके बारे में नहीं पता हो तो कमेंट करके हमें बताना, हम इसके बारे में जरूर एक वीडियोज़ बनाएंगे। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, यानी कि इसमें लो से हाई की तरफ हमारा मूवमेंट होता है। अब हम अपना लास्ट समझते हैं, यहाँ पे आप इसका भी डायग्राम देख लेना। बाकी ये नोट्स आपको जो हमारी वेबसाइट पे फ्री में अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब ये भी हमारे कुछ मतलब टाइप्स होते हैं जो हमें यहाँ पे अभी मतलब हमको नॉर्मल के बेसिक जानना था, लेकिन हमारे जैसे थ्रो एनर्जी होता है, प्राइमरी वाले कहलाते हैं, सेकेंडरी होते हैं जो हमारे एंटीपोर्टर और सिम्पोर्टर, ये हमारी कुछ चीज़ें होती हैं। और बाकी एग्जाम्पल सोडियम पोटेशियम पंप है। तो अगर आपको इसके बारे में डिटेल्स में और ज़्यादा जानना हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। बाकी बात करते हैं एंडोसाइटोसिस की, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि कुछ हमारे पार्टिकल्स होते हैं वो कुछ ज़्यादा ही बड़े होते हैं, तो उसको ना तो मतलब वो किसी चैनल के थ्रू जाते हैं ना किसी मतलब नॉर्मल जाते हैं। उस टाइम पे क्या होता है, हमारी जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो उसको इनगल्फ कर लेती है, यानी कि उसको निगल लेती है। उसमें क्या हो रहा है कि हमारा ड्रग पार्टिकल्स आया, यहाँ पे मेम्ब्रेन ने उसको निगला यहाँ पे अंदर, फिर देखो ऐसे जाके धीरे धीरे प्रोसेस हो के और फाइनली हमारा ड्रग है वो ब्लड के अंदर यहाँ पे पहुंच जाता है। तो इसी को हम यहाँ पे बोलते हैं एंडोसाइटोसिस। अब अगर हम इस प्रोसेस को रिवर्स कर दें, यानी कि इसको हम वापस कर दें, तो ये हमारी हो जाती है एक्सोसाइटोसिस। तो यहाँ पे हमारा एंडोसाइटोसिस है क्योंकि हमें ड्रग को जो है ब्लड के अंदर पहुंचाना था। तो I hope आप लोग ये चारों तरीके समझ गए होंगे, और अगर आपको इनमें कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम बात करें तो Absorption हमारा जितना हमको सिंपल ये लग रहा है कि ऐसे मूवमेंट हो रही है, वो इतना सिंपल नहीं होता। ये बहुत सारे फैक्टर पे मतलब अफेक्ट करता है, ये हमारी एक वेरिएबल प्रोसेस होती है। तो जैसे हमारे कुछ फैक्टर हैं, फैक्टर अफेक्टिंग में फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज है, इसमें हमारे पांच आते हैं, बायोलॉजिकल फैक्टर है, देन हमारे आते हैं रूट ऑफ ड्रग, जिसमें हम बायो एबिलिटी पढ़ेंगे, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म। तो इसको हम जो अपनी नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे। तो I hope आप लोगों को आज की वीडियो समझ आ गई होगी, सारा कुछ अच्छा लगा होगा, तो कमेंट करके हमें जरूर बताना। बाकी मिलते हैं बहुत जल्द आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.